दोस्तों, पढ़ाई में Doubts आते हैं तो घबराइए नहीं, हम लेकर आए हैं आपके लिए Doubtnut App, जिसमें आपको जिस भी क्वेश्चन का Doubts आता है वो फोटो खींचिए, क्वेश्चन का क्रॉप करिए और तुरंत पाइए Video solution, वो भी फ्री में। जी हाँ दोस्तों, फ्री में पूछो अनलिमिटेड सवाल कहीं भी और कभी भी, किसी भी सब्जेक्ट के लिए, क्लास छठी से लेकर class 12th के लिए, IT हो या जेई नीट्स हो, CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अदर अन्य State Board हो के लिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, बायोलॉजी एवं साइंस सब्जेक्ट के लिए, क्लास नाइन्थ से लेकर class 12th के लिए, IIT-JEE NEETs के लिए फ्री ऑनलाइन कोचिंग चल रहा है, जिसमें जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से लाए बच्चे रैंक वन।
INDIA
आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करिए अपने सारे Doubts को।
नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel AK4 ACADEMY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे class 12th का history सब्जेक्ट का पेपर के बारे में पूरे का पूरे बात करेंगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए और साथ में इसका हम pdf भी शेयर करेंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पूरे के पूरे आप देख सकते हैं, यह निर्देश दिया हुआ है आपके स्क्रीन पर, इसको देख सकते हैं दोस्तों। अब हम पहला प्रश्न है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जी हाँ दोस्तों, पहला प्रश्न है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इन सभी के सभी प्रश्नों का स्क्रीनशॉट कर लीजिए। पूरा पाषाण काल में मानव का जीवन था। दूसरा है त्रिपिटक कौन सा ग्रंथ है। तीसरा है गौतम बुद्ध के बचपन का क्या नाम था। और चौथा क्वेश्चन है सिंधु सभ्यता का स्वरूप क्या था। और पांचवा क्वेश्चन है सांची मध्य प्रदेश के स्तूप का निर्माण किसने कराया। दोस्तों अभी तक हमारे TELEGRAM में ज्वाइन ना हुए हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है TELEGRAM का, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, निम्नलिखित वाक्यों को सत्य एवं असत्य लिखिए। जी हाँ दोस्तों, क्या करना है, निम्नलिखित वाक्यों को सत्य में सत्य या असत्य लिखना है। इसमें पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं आपके स्क्रीन पर, इसका भी स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लीजिए। इसी तरह हम दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो क्वेश्चन नंबर तीन में सही जोड़ी दिया हुआ है, स्तंभ आ व स्तंभ बा की जोड़ी चुनकर लिखिए। इसमें भी पांच क्वेश्चन दिए हुए, इनका भी स्क्रीनशॉट आप कर लेंगे। इस पूरे के पूरे पेपर को तैयार कर लेंगे, आपके तीस से पैंतीस नंबर आसानी से आ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित प्रश्नों को एक वाक्य में उत्तर लिखिए। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है शिवाजी की राजधानी का क्या नाम था। दूसरा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी। तीसरा क्वेश्चन है डचों ने भारत में अपना प्रथम कारखाना कहाँ स्थापित किया था। चौथा क्वेश्चन है भारत में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर कौन था। और पांचवा क्वेश्चन है भारत में आने वाले सर्वप्रथम व्यापारी कौन थे। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की। तो क्वेश्चन नंबर पांच में सही विकल्प दिया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पांच में क्या दिया हुआ है, सही विकल्प दिया हुआ जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। पहला क्वेश्चन है अलीगढ़ आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे। दूसरा क्वेश्चन है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की है।
इसी तरह हमारा यह तीसरा क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहा है, कांग्रेस विभाजन कब हुआ था? और चौथा क्वेश्चन है, संस्कृत भाषा के महत्वपूर्ण ग्रंथों का अनुवाद करने वाले विद्वान कौन थे? और चौथा लास्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? ये इंग्लिश मीडियम में भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, नवपाषाण काल के दो प्रमुख औजारों के नाम लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, पूरा पाषाण काल के भोजन के नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर सात, सिंधु सभ्यता नगर के निर्माण की दो विशेषताएं लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, सिंधु सभ्यता के कला के विकास की दो विशेषताएं लिखिए। क्वेश्चन नंबर आठ, तराइन के द्वितीय विश्व युद्ध के दो परिणाम लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, चंदेल वंश का संस्थापक कौन था एवं चंदेल वंश की राजधानी का क्या नाम है। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की, तो क्वेश्चन नंबर नौ में बाबर का पूरा नाम क्या है? और उसी क्वेश्चन नंबर नौ का अथवा का प्रश्न है, खानवा का युद्ध किस किस के मध्य हुआ है। दोस्तों इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है TELEGRAM का, आप जाकर ज्वाइन कर लें, आपको वहां पीडीएफ ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया गया है। दोस्तों इस वीडियो से आपको पूरे के पूरे 30 या 35 नंबर आसानी से आ सकते हैं, तो वीडियो को पूरा शुरू से अंत तक देखें और सभी के सभी क्वेश्चन तैयार कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 10, भारत में पुर्तगालियों के पतन के दो कारण लिखिए। डचों ने किस स्थापनों के बस्तियों की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 11, शेरशाह सूरी के शासन की तीन विशेषताएं लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, अकबर द्वारा कठिनाइयों की कोई तीन समाधान लिखिए। दोस्तों इससे पूरा का पूरा पेपर यही नहीं आएगा, आपके 30-35 नंबर आसानी से बन सकते हैं। शाहजहां के शासनकाल की कोई तीन उपलब्धियां लिखिए। औरंगजेब के धार्मिक नीति की कोई तीन कारण लिखना है। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की, तो क्वेश्चन नंबर तेरह जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, उपग्रंथियों की उत्पत्ति के कोई तीन कारण लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, असहयोग आंदोलन के कोई तीन प्रभाव लिखिए। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं तो असहयोग आंदोलन के कोई तीन परिणाम लिखिए और भारत छोड़ो आंदोलन सफलता के कोई तीन कारण लिखिए। आप सभी के सभी क्वेश्चन तैयार कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है, प्राचीन भारतीय इतिहास के निर्माण में अभिलेख के कोई चार महत्व लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, पूरा पुराण काल में मानव जीवन की कोई चार विशेषताएं लिखिए। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की, तो क्वेश्चन नंबर सोलह जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, सिंधु सभ्यता के कोई चार स्थलों के बारे में लिखिए। और इसके अथवा का प्रश्न, सिंधु सभ्यता के कोई चार विनाश के कारण लिखिए।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत कला और साहित्य के क्षेत्र में चोलों की कोई चार उपलब्धियाँ लिखिए। दोस्तों पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है TELEGRAM का, आप जाकर ज्वाइन कर लेंगे। class 12th के ऑल टू ऑल सब्जेक्ट के आईएमपी क्वेश्चन हम प्रोवाइड कराते हैं दोस्तों, जिससे आपके पूरे के पूरे 30 या 35 नंबर आसानी से बन जाता है। जो भी अगर आपको डाउट हो, बात करनी हो तो इंस्टाग्राम का आईडी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं, आपका रिप्लाई दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करते हैं तो शिवाजी के कोई चार सैन्य व्यवस्थाएं लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न है, शिवाजी के कोई चार राज्य व्यवस्थाओं को लिखिए। इसके उन्नीस नंबर का प्रश्न, भारत में अंग्रेजों के सफलता के कोई पांच कारण लिखिए और प्लासी के युद्ध के पांच परिणाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर बीस है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण सैनिक का, सैनिक कारण दीजिए, चार सैनिक कारण दीजिए। इसके अठवां का प्रश्न, ब्रिटिश इंडिया एक्ट की चार धाराएं लिखिए। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की, तो क्वेश्चन नंबर 21 जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, राष्ट्रीय आंदोलन में मध्य प्रदेश के कोई चार योगदान लिखिए। और इसके अथवा का प्रश्न, मध्य प्रदेश के कोई चार प्राचीन स्मारक के बारे में बताइए। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं, अशोक की महानता के कोई पांच कारण लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, मौर्य साम्राज्य के पतन के कोई पांच कारण लिखिए। दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को यह वीडियो पूरा का पूरा शेयर कर दीजिए, जिससे उनके भी 30-35 नंबर आसानी से बन जाए। जो भी डाउट्स हो इंस्टाग्राम में आप बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 23 है, महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण के कोई पांच कारण लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, भारत के तैमूर लंग के आक्रमण के कोई पांच प्रभाव लिखिए। क्वेश्चन नंबर 24, मराठों के उत्थान के कोई पांच कारण लिखिए। शिवाजी के शासन प्रबंध के कोई पांच व्यवस्थाएं लिखनी है। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की, तो क्वेश्चन नंबर 25 जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, स्वामी दयानंद सरस्वती की पांच समाज सुधार लिखिए। और क्वेश्चन नंबर 25 के अथवा का रामकृष्ण मिशन की कोई पांच सिद्धांत लिखिए। दोस्तों पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है TELEGRAM का, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। TELEGRAM ऐप पर जाकर सर्च करिए AK4 ACADEMY, आप जाकर वहां ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया गया है। दोस्तों हम total to total IMP question provide कराते हैं, जिससे आपके 30 या 35 नंबर आसानी से आ जाए, पूरा का पूरा पेपर नहीं आ सकता। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 26 है, मध्य प्रदेश के प्राप्त पाषाण युगीन पांच स्थलों के नाम लिखिए। इसके अथवा का प्रश्न, मध्य प्रदेश के गुप्तकालीन कोई पांच अभिलेखों के बारे में लिखिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नए टॉपिक से इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, बाय।